कि दोस्तों यह गोडों के लिए बने हुए कि इसके अंदर गोडों को कैसे चड़ाए जाता है वह सारा आप इस वीडियो के अंदर देखेंगे देकि पूरा सिस्टम जो है रिमोड कंट्रोल से जंचालित यह गाडी है और इसका जो प्लेट फार में इसको तियार कर दिया है कि दोस्तों इन गाडियों के अंदर गोड़े को बिठाने के लिए बहुत सारी मसकत करने पड़ती है क्योंकि गाड़ी कापी छोटी है और सिर्फ गोड़ा खड़ा हो सकता इतनी जगह है इसलिए यह गोड़ा जाता है गेट तक लेकि वहां से फिर वाफस आ जाता है फिर यह दुबारा परियास करें कि इस गोड़े को गाड़ी के अंदर बिठाये जाए और गोड़ा जो है चड़ नहीं रहा है परियास करें मालिक लगें में इसके साथ में दोस्तों गोड़ा का ले जाने के लिए इस परकार कि बहुत सांधार गाड़ियां बनी हुए इन प्रेट बन्दो हो रहा है की बंद वहरा है इक री अर्ट सिर्ट पागा की है कि अधिन के लिए इनके नंगार का पाढ़ क आए इनके दोस्त का है इसले उनकिले यह गाड़ी आया उघर पाप रिग परी इस निकलने का बात करें तो दोस्तों देखिए गाड़ी का गेट अभी बंद कर रहे है इनके जो नीचे के पाउं थे वो साथ रेगे तो वापस खोल के और इसको गेट को बंद करेंगे आया मंदर का बंद देखिए गादी को रिमाट कंट्रोल कर रहे हैं यह काजी महीं एक और यह जो गेट है वो पंद होरा नाया जो आपके आप्में और इससे क्या कर रहे हैं डूर लगा रहे है अच्छा गोडे के गाड़ी के गेट भी ऑटमेटिक है हां वह बहुत सांदर तो दोस्तों ये जो गाड़ी है उसके अंदर गोड़ा पिटा दिया लेकिन अंदर से ये गाड़ी किस परकार बनी हुई है क्या है अंदर का पूरा जो नजरा है वो आईए हम इस गाड़ी का अंदर से देखते हैं कौन से गोड़ा परतम आया वो भी हम देखेंगे आज का जो गोड़ा परतम आया उसको भी देखते हैं अंदर का सीन में आपको दिखता हूं इस गाड़ी के अंदर से आईए देखेंगे मैं आपको जो बदा रहा था कि ये गोड़ों के रहने के लिए गाड़ी है अभी इस्टेट फर्म जा रहे हूं नाई अभी तो यह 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 आप्यों जिए हो कॉwnान का फिलगों करा बडल दता एंपा किसे कोन से इंज हैग अंदर को यह अच्या कैसर ऑसम चामार चस्टेट आंग जेपे अंदर करने कॉट साली नहीं यह संब इस नहीं है उस्टिक जहरा ऑख जुनर हैं जुन फर्म जजल फर्शा नहीं ये इस के अंदर गाड़ी जदर है वेस्ट करें वेस्ट करें अगनल है दोस्तों आपको यह वीडियो कैसा लगा कॉमेंट करके जुरूर बताएं जमसार ब्लोग और जमसार पेज को जुरूर फालो करें और नए वीडियो देखते हैं इसी परकार थेंक्यू धन्यवाद जैन जैपर